Hello everyone, welcome to my YouTube channel. तो आज मैं आपके लिए एक शॉर्ट ट्रिक लेके आई हूँ और इस ट्रिक के ज़रिए आप इसको ईजिली याद रख सकते हो कि बाबर के द्वारा भारत में प्रमुख घटनाक्रमों को आप किस तरह से याद रखोगे, ये हम आज इस शॉर्ट ट्रिक के ज़रिए याद रखेंगे। तो फर्स्ट है, छब्बीस में पानी पिया, सताईस में खाना खाया, अट्ठाईस में चल दिया और उनतीस में घर गया और तीस में मर गया। ये सभी बाबर के द्वारा भारत में जो प्रमुख घटनाएं हैं वो इस ट्रिक के ज़रिए हम याद रखेंगे। और प्रीवियस ईयर HPTGT MEDICAL के कमीशन में भी ये क्वेश्चन पूछा गया था कि बाबर के द्वारा कौन सा युद्ध नहीं लड़ा गया था। तो उसमें से उन्होंने ऑप्शन दिए थे पानीपत का प्रथम युद्ध, घाघरा का युद्ध, खनवा का युद्ध और सेकंड था पानीपत का दूसरा युद्ध। तो इसमें से जो ऑप्शन होना था वो होना था पानीपत का दूसरा युद्ध। जो मैंने प्रीवियस ईयर जो मेरी वीडियोस हैं वहाँ पे मैंने HPSSC का, HPTGT MEDICAL का कमीशन का क्वेश्चन डिस्कस किए हुए हैं, वहाँ पे ये क्वेश्चन मैंने डिस्कस किया है। तो चलिए देखते हैं कि ट्रिक क्या है। बीस में पानी पिया, सताईस में खाना खाया, फिर अट्ठाईस में चल दिया और उनतीस में घर पहुँच गया और तीस में वो मर गया। ये है बाबर के पूरी घटनाक्रम जो भारत में हुए थे। तो पंद्रह सौ छब्बीस में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ, ठीक है, ये बात हमने कर ली और जो मैं बोलूँगी वो आप नोट जरूर करना, ठीक है, राइट। पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था किसके बीच में? तो जैसे कि हमने बात की बाबर की बात कर रहे हैं, तो एक तो बाबर थे और दूसरे थे इब्राहिम लोधी। पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच में। सेकंड आया सताईस में खाना खाया, पंद्रह सौ सताईस खाना मीन्स खनवा, खानवा का युद्ध हुआ था पंद्रह सौ सताईस में राणा सांगा और बाबर के बीच में। राणा सांगा, याद रखना, आप इसको नोट करते रहना। अट्ठाईस में चल दिया, चल से चंदेरी का युद्ध पंद्रह सौ अट्ठाईस में हुआ चंदेरी का युद्ध जो मेदिनी राय और बाबर के बीच में हुआ था। फिर उनतीस में वो घर चला गया, घर चला गया तो घाघरा का युद्ध पंद्रह सौ उनतीस में घाघरा का युद्ध जो महमूद लोधी और बाबर के बीच में हुआ था। किसके बीच में? महमूद लोधी, महमूद लोधी और बाबरा के, बाबर के बीच में हुआ था। तीस में मर गया, तीस में बाबर की मृत्यु हो गई पंद्रह सौ तीस। तो ये है हमारा शॉर्ट ट्रिक। अब बात करते हैं पानीपत का द्वितीय युद्ध, सेकंड बैटल। सेकंड बैटल जो हुई थी वो हुई थी पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में, फाइव नवंबर को हुई थी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में, ठीक है। पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन में हुई थी। किसके बीच में हुई थी? अकबर और हेमू के बीच में। हेमू जो था वो हेमचंद्र विक्रमादित्य का शॉर्ट नेम था, ठीक है, निक नेम, उनका लोकप्रिय नेम था हेमू, हेमचंद्र विक्रमादित्य और अकबर। तो सेकंड बैटल किसके बीच में हुई थी? अकबर। मुगल शासक कौन था? अकबर। और किसके बीच में हुई थी? हेमू के बीच में, ठीक है।
हेमू के बीच में हुई थी। Second battle of Panipat. Panipat कहाँ है? पानीपत जो है हरियाणा में है, ठीक है। और पानीपत का तीसरे युद्ध की बात करते हैं जो अहमद शाह अब्दाली और मराठा सेनापति सदाशिव राव भाऊ के बीच में हुई थी। कब हुई थी third battle? Third battle of Panipat, ये आपको याद रखना है। तो इसी में से क्वेश्चन पूछा था कि बाबर ने कौन सी लड़ाई नहीं खेली थी, कौन सी लड़ाई नहीं लड़ी थी, तो वो थी सेकंड बैटल, ठीक है। तो थर्ड बैटल हमारे पास आ गया सतारह सौ इकसठ में। सतारह सौ इकसठ में थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुई थी, जो किसके बीच में हुई थी? अहमद शाह अब्दाली और मराठा के, मराठों के बीच में हुई थी। क्योंकि उस टाइम क्या हुआ था, जो सतारह सौ साठ की बात करें तो वहाँ पे दत्ताजी सिंधिया की मृत्यु हो गई थी, जिसके कारण तृतीय युद्ध हुआ था पानीपत का। और इसके दौरान क्या हुआ, जब दत्ताजी सिंधिया की मृत्यु हो गई तो मराठों ने अपनी विशाल जो सेना थी पर आक्रमण करने और उनसे बदला लेने के लिए भेजी। किससे बदला लेने के लिए? अहमद शाह अब्दाली से लेके, जिससे पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ। Thank you.